नमस्कार दोस्तों, हम कर रहे हैं क्लास 11th की फिजिक्स का chapter MECHANICAL PROPERTIES OF SOLIDS। और बड़ा अच्छा क्वेश्चन है उसमें। The temperature of a wire is doubled, the Young's modulus of elasticity becomes. दोस्तों आप जानते हैं हुक्स लॉ। हुक्स लॉ क्या बताता है? Stress is directly proportional to strain. Strain क्या होता है? Change in length upon original length, longitudinal strain. तो sigma equal to E epsilon. E है दोस्तों, यही हमारा है Young's modulus, जिसको मॉडुलस ऑफ elasticity भी कहा जाता है, Young's modulus या फिर मॉडुलस ऑफ elasticity. स्ट्रेन की यूनिट नहीं होती, यूनिटलेस होता है, यानी इसकी भी यूनिट वही है जो स्ट्रेस की है, मेगा पास्कल या पास्कल या न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। तो यहाँ से ये आ गया सिग्मा बाई एप्सला। ठीक है दोस्तों, सिग्मा आप जानते हैं फोर्स अपॉन एरिया होता है और epsilon delta L by L. तो यहाँ से ये बन गया F L by A delta L. और यहाँ टेम्परेचर की बात कर रहे हैं तो दोस्तों थर्मल स्ट्रेसेज यहाँ पे डेवलप होगा और उससे जो चेंज इन लेंथ मिलता है हमें delta L equal to L alpha delta T. Delta T जो है हमारा टेम्परेचर डिफरेंस है। तो दोस्तों हमारा ई क्या आ जाएगा, F L by A alpha delta T. यहाँ से इंपॉर्टेंट है ये। तो दोस्तों हमारा ई जो है वो डेल्टा टी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। हमसे कहा जा रहा है कि टेम्परेचर डबल कर दिया जाता है। मान लेते हैं पहले टेम्परेचर 50 डिग्री सेल्सियस है, अब 100 डिग्री सेल्सियस हो गया, मगर हमें डेल्टा टी चाहिए। तो एटमॉस्फेयर टेम्परेचर मान लेते हैं कि 25 डिग्री सेल्सियस है, तो हमें जो डेल्टा टी वन मिल गया 50 माइनस पच्चीस, पच्चीस डिग्री सेल्सियस, और जो डेल्टा टू मिल जाएगा दोस्तों वो मिल जाएगा 100 माइनस पच्चीस, पचहत्तर डिग्री सेल्सियस। तो हमारा जो है डेल्टा टी अगर बढ़ाएँगे तो ई कम होगा, मगर कितना कम होगा यहाँ पे तो दोस्तों, अ, 3 गुना कम हो रहा है, 1/3 हो जा रहा है, क्योंकि ये 25 और ये 75 है। मगर ऑप्शन में हमारे है कि डबल हो जाता है, 4 टाइम्स हो जाता है, या सेम रहता है, या डिक्रीज होता है। तो डेफिनेटली डिक्रीज होता है दोस्तों, तो हमारा आंसर हो जाएगा विल डिक्रीज। ठीक है दोस्तों, ये हमारा आंसर हो गया। धन्यवाद।